चुटकी भर हींग का ये टोटका आपको बना देगा मालामाल। ऐसे करें हींग का इस्तेमाल। हींग के उपाय से बुरी शक्तियों से भी छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों, आज मैं हींग के बहुत ही सरल उपाय बताने वाली हूँ, जिनको करके आप आर्थिक तंगी को भी दूर करेंगे और साथ में पैसों की कमी को भी आप दूर कर लेंगे इन उपाय को करके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर। आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। तो चलिए चलते हैं उन उपाय की तरफ जो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, यूँ तो हींग खाने का जायका बढ़ाने के काम आती है, लेकिन क्या आपको पता है कि हींग का टोटका आपको मालामाल भी बना सकता है? इसके उपाय से बुरी नज़र और नकारात्मक शक्तियों का भी प्रभाव से भी बचा जा सकता है। उपाय इस प्रकार हैं जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। पहला उपाय इस प्रकार है, जो लोग कर्ज के बोझ से तले दबे पड़े हैं और इससे छुटकारा पाना चाहते हैं, उन्हें हींग के पानी से नहाना चाहिए। ऐसा करने से नकारात्मकता शक्तियों का नाश होता है। चुटकी भर हींग अगर नहाने के पानी में मिला देंगे तो इससे आपको लाभ मिलेगा। दूसरा उपाय इस प्रकार है, घर में मौजूद नकारात्मकता ऊर्जा को दूर करने के लिए पाँच ग्राम हींग लें और उसको पाँच ग्राम कपूर तथा पाँच ग्राम काली मिर्च को मिलाकर पाउडर बना लें और फिर उस चूर्ण की राई के दाने बराबर गोलियां बना लें। अब इन गोलियों को दो बराबर हिस्से में बांट दें। अब इसके एक हिस्से को सुबह और दूसरे को शाम को के समय घर में जलाएं। ऐसा तीन दिनों तक करें तो घर में मौजूद नकारात्मकता ऊर्जा जो है दूर हो जाएगी। तीसरा उपाय दोस्तों इस प्रकार है, अगर आप बाहर किसी काम को जा रहे हैं, कोई खास काम के लिए, तो घर से निकलते समय एक ग्राम हींग अपने हाथ में रखें और श्री श्री के उच्चारण के साथ इसे खा लें। श्रीम श्रीम उच्चारण करें। हींग खाने के बाद घर से बाहर कदम रखें, लेकिन ध्यान रहे कि घर से निकलने के दौरान घर की ओर पलटकर ना देखें, इससे काम बन जाएगा। दोस्तों, चौथा उपाय इस प्रकार है, अगर आप किसी तरह की ऊपरी बाधा से बाधित हैं व नज़र दोष है तो इससे दूर करने के लिए लहसुन के अर्क को चुटकी भर हींग एवं कपूर के साथ मिलाकर पीस लें। अब इसे स्टोर करके रख लें। अब रोज़ाना इसे थोड़ी मात्रा में आंखों में काजल की तरह लगाएं। इस ओम श्रीम हनुमते नमः मंत्र का जाप करें, इससे बुरी नज़र टल जाएगी। एक बार मंत्र का जाप और बता देती हूँ किस तरह से करना है। मंत्र इस प्रकार है, ओम श्री हनुमते नमः। इस मंत्र का जाप आपने करना है, इससे बुरी नज़र टल जाएगी। पांचवा उपाय इस प्रकार है, अगर आप धनवान बनना चाहते हैं वह अपनी कोई भी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं तो किसी अहम काम को करने के लिए घर से बाहर जाते समय चुटकी भर हींग लेकर अपने ऊपर से उतारकर उत्तर दिशा में फेंक दें, इससे आपका काम बन जाएगा।
छठा उपाय मैं इस प्रकार बता रही हूँ। अगर आप नौकरी के लिए परेशान हैं, आपको हज़ारों कोशिशों के बावजूद सफलता नहीं मिल रही है तो चुटकी भर हींग को अपने माथे से तीन, पाँच व सात बार घुमा कर किसी चौराहे पर डाल दें। ऐसा करने से नौकरी में आ रही बाधा दूर होगी और शीघ्र शीघ्र आपकी जॉब जो है लग जाएगी। सातवां उपाय इस प्रकार है, अगर आप ज़्यादातर बीमार रहते हैं या आपके घर का कोई सदस्य रोगग्रस्त है तो इसे ठीक करने के लिए रोज़ हींग के पानी से सुबह बिना मुंह धोए कुल्ला करें। ऐसा रोज़ाना एक महीने तक करने से बीमारी ठीक हो जाएगी। उसके बाद आप ब्रश कर सकते हैं। आठवां उपाय इस प्रकार है, यदि कोई व्यक्ति मिर्गी रोग से परेशान है तो इससे छुटकारा पाने के लिए एक तोला हींग को काले कपड़े में बांधकर ताबीज़ की तरह शनिवार को अपने गले में पहन लें। आप चाहे तो इसे अपने दाहिने बाजू में भी बांध सकते हैं। ऐसा करने से बीमारी ठीक हो जाएगी। अगर आप अपने गले में नहीं बांधना चाहते हैं तो इसको अपने बाजू में बांध सकते हैं। अगर आप बिजनेस में सफलता पाना चाहते हैं व नौकरी में तरक्की चाहते हैं तो इससे संबंधित काम के लिए घर से निकलते वक्त चुटकी भर हींग अपने दाहिने हाथ में रख लें और श्रीम श्रीम का ग्यारह बार मंत्रोच्चारण करें। इसके बाद हींग को खा लें। अब बाहर जाने के बाद घर को दोबारा पलट कर न देखें। ऐसा करने से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, ये सारे मंत्र बहुत ही चमत्कारी हैं। सारे उपाय जो हैं, इनको करने से आपकी जो भी परेशानियां हैं वह दूर हो जाएंगी। बस मन में एक लगन और सच्चा विश्वास होना चाहिए। मन में ये नहीं सोचना चाहिए कि नहीं, इनसे नहीं होता है, ऐसा करने से कुछ नहीं होता है। दोस्तों, होता है, बस मन में एक लगन होनी चाहिए, सच्चा विश्वास होना चाहिए। अगला उपाय इस प्रकार है, अगर आपके पति से अनबन रहती है और वो आपकी बात नहीं मानता है तो संबंध को ठीक करने के लिए पत्नी को रात में सोते समय अपने पति के सिरहाने थोड़ी हींग रख दें, वहीं पैर के पास थोड़ा काला काला नमक रखें और बगल में एक मोर पंख भी रखें। ये उपाय महिला मंगलवार एवं शनिवार को कर सकती हैं। ये प्रक्रिया करने के बाद भोर के समय नमक और हींग को घर के बाहर फेंक दें। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही चमत्कारी हैं चमत्कारी हैं। एक बार करके अवश्य देखें विश्वास के साथ। ये वीडियो यहीं तक थी। आगे और भी इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.